Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 496 पर आ जाइए UPPCS के लिए, और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम General Science के प्रश्नों पर। ठीक है, सामान्य विज्ञान 18 से 20, ठीक है, 23 या 25 तक भी आते हैं प्रश्न। पिछले 3 वर्षों से कुछ संख्या कम हुई है, वरना 28 से 30 तक पूछे जाते थे General Science के प्रश्न 2016 तक। तो क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर करिए। तो प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होते हैं वे कौन से हैं निम्नलिखित में से बताइए। जो वेरिएबल्स प्रभावित होते हैं वो कौन से? आसान भाषा में समझें तो प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है। अब माध्यम में कुछ भी हो सकता है, इधर वायु है उधर कांच है, ठीक है, उधर कांच है इधर वायु है, तो कौन-कौन से प्रभावित होते हैं? देखिए वेवलेंथ जो है यानी तरंग दैर्ध्य, वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति फ्रिक्वेंसी, ठीक है, वेवलेंथ चेंज होती है हमेशा, तो ये चेंज होगी, और वेग भी चेंज होता है, ठीक है, लेकिन फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होती कभी। तो जहाँ जहाँ फ्रिक्वेंसी है उसको एलिमिनेट कर दीजिए, फ्रिक्वेंसी एलिमिनेट हो जाएगी तो आंसर मिल जाएगा अपने को। तो डी हो जाएगा इसका, वेवलेंथ और वेग, तरंग दैर्ध्य और वेग। तो जब कोई प्रकाश तरंग जो है वायु से कांच या एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो प्रकाश की जो आवृत्ति है फ्रिक्वेंसी, ठीक है, वो वही रहती है, बदलती नहीं है। बदलता है तो उसका तरंग दैर्ध्य और वेग, याद रखिएगा। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है जब प्रकाश जाता है हीरे से कांच में, जल से कांच में, वायु से जल में या वायु से कांच में। हीरे से कांच में। तो देखिए जब प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो आपतन कोण के क्रांतिक कोण से अधिक हो जाने के कारण, ठीक है, अपवर्तित किरण संघनन माध्यम में वापस लौट आती है, जिसे बोलते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और दिए गए प्रश्न में हीरे का अपवर्तनांक कांच से अधिक होने के कारण हीरे से कांच में प्रकाश के जाने पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा, यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। प्रकाश सजावट तथा विज्ञापन के विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? Carbon dioxide, ammonia, sulphur dioxide या फिर नियॉन, बताइए कौन सी है? प्रकाश सजावट, ठीक है, तथा विज्ञापन के विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस का नाम है नियॉन। तो नियॉन गैस जो है वो, वो विसर्जन लैंपों, ट्यूबों और प्रतिदीप्ति लैंपों या बल्बों में जो है भरी जाती है। प्रतिदीप्ति बल्ब का मतलब जो चमकते हैं, जैसे फ्लोरोसेंट ट्यूब हो गई। क्वेश्चन नंबर 4 पर आ जाइए। साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस घटना का परिणाम है? इस प्रश्न को इस तरह से ही कई बार पूछा गया कि साबुन के बुलबुले में रंगों का बनना किसका परिणाम है?
देखिए अपवर्तन तो होता नहीं है, इसमें होता है परावर्तन, और एक होता है इंटरफेरेंस मतलब व्यतिकरण। तो विवर्तन परिवेक्षण गलत हो गया यहाँ पर, ध्रुवण व्यतिकरण सही है, ध्रुवण नहीं होगा। बहुलित परावर्तन हो जाएगा और व्यतिकरण मतलब इंटरफेरेंस हो जाएगा, ए हो जाएगा इसका आंसर। तो साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण यानी इंटरफेरेंस का परिणाम है। जब किसी पारदर्शक पतली परत पर श्वेत प्रकाश आपतित किया जाता है तो परत के दोनों पृष्ठों से परावर्तित तथा अपवर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण यानी इंटरफेरेंस होता है। इस घटना के परिणामतः वह परत चमकदार दिखाई पड़ती है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित ऊर्जा रूपांतरणों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? बताइए। सूर्य का प्रकाश यानी प्रकाश ऊर्जा बदलती है रासायनिक ऊर्जा में, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो प्रकाश संश्लेषण एकमात्र ऐसी जैविक प्रक्रिया है जिसमें अत्यधिक मात्रा में सूर्य के प्रकाश यानी प्रकाश की ऊर्जा, ठीक है, रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में कितना समय लगता है? ये तो फिफ्थ क्लास का क्वेश्चन आ गया, बचपन से पढ़ाते हैं इसको, अपना ही पढ़ा होगा, ठीक है। एट पॉइंट फाइव सेकेंड लगते हैं, सी है इसका आंसर। तो सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 500 सेकंड लगते हैं। मिनट में इसको काउंट करें तो लगभग आठ दशमलव पाँच सेकंड, आठ मिनट पाँच सेकंड। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। प्रकाश की गति निम्नलिखित में से किसके बीच जाते हुए न्यूनतम होगी? देखिए प्रकाश जो है ना निर्वात में तो काफ़ी तेज़ चलता है, निर्वात में जो है जो ध्वनि होती है वो नहीं चलती, तो इनमें न्यूनतम होगी, इन तीनों में तो अधिकतम होगी, ठीक है, मतलब ठीक ठाक होगी, सबसे अधिक इनमें होगी इन दोनों में से, कांच में सबसे कम होगी, तो ए हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए जिस वस्तु या प्रकाश का अपवर्तनांक ज़्यादा होता है, ठीक है, उसमें प्रकाश की गति न्यूनतम होती है। अब कांच, निर्वात, जल तथा वायु में से कांच का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए प्रकाश की गति कांच में न्यूनतम होगी। ऊपर क्या लिखा है, जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा, प्रकाश की गति उसमें न्यूनतम। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। रेगिस्तान में मृग मरीचिका का बनना क्यों बनती है वो, माइरेज बोलते हैं इसको। यह है इल्यूजन, मतलब दृष्टि भ्रम है, ऐसा होता नहीं है लेकिन दिखाई देता है, और यह होता है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, यानी total internal reflection of light. Her competitive exam का ये पालतू क्वेश्चन है, बहुत पूछा गया है पिछले बीसों वर्षों में।
तो मृग मरीचिका का बनना जो है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। इसके अलावा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कुछ और एग्जाम्पल है, जैसे ऑप्टिकल फाइबर हो गया, प्रकाशिक तंतु, ठीक है, हीरे का चमकना भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। क्वेश्चन नंबर नौ पर आ जाइए। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? जो डस्ट पार्टिकल होते हैं ना, धूल के कण होते हैं, उनसे होता है ये। बी है इसका आंसर। तो सूर्य का प्रकाश जो है विभिन्न रंगों का मिश्रण होता है। जब वह वायुमंडल से होकर गुजरता है तो मार्ग में आने वाले हवा के अणुओं तथा धूल एवं अन्य पदार्थों के सूक्ष्म कणों द्वारा इसका स्कैटरिंग हो जाती है, प्रकीर्णन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। खतरे के संकेत के लिए जो है लाल रंग के प्रकाश का उपयोग किया जाता है, क्यों? इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, यह आंखों के लिए आरामदायक है, इस तरह के एलिमिनेट किया कीजिए सबसे पहले। और इसका सबसे कम रासायनिक प्रभाव होता है, हवा द्वारा इसका अवशोषण सबसे कम होता है। देखिए इसकी जो प्रकीर्णन होता है ना वो इसका सबसे कम होता है, स्कैटरिंग सबसे कम होती है, मतलब सबसे कम फैलता है ये, ठीक है। दूर से भी देखने पर इसकी वेवलेंथ अधिक होती है, स्कैटरिंग कम होती है, दूर से भी देखने पर बिल्कुल बिल्कुल बिंदु गोली की तरह दिखाई देता है, ठीक है। तो खतरे के सिग्नल में इसका यूज़ करते हैं ताकि दूर से चमक जाए। तो खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाए जाने का सबसे प्रमुख कारण यह है कि लाल रंग का जो प्रकाश होता है वो कम प्रकीर्णित होता है, ठीक है, उसकी स्कैटरिंग कम होती है, उसकी वेवलेंथ सर्वाधिक होती है, ठीक है, इसमें दूर से ही सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है वो। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। कार के पीछे आने वाले यातायात को देखने के लिए निम्नलिखित प्रकार के दर्पण में से किसका उपयोग करते हैं? देखिए ये गाड़ी है, ये हो गई इसकी हेडलैम्प, ये बगल में मिरर लगा है, यहाँ बगल में मिरर लगा है। पीछे वाला यातायात जो है ये क्या है? ये अवतल दर्पण है, समतल दर्पण है, उत्तल दर्पण है या गोलीय दर्पण है, क्या है ये? देखिए ये है उत्तल दर्पण, मतलब ये कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है। और कॉन्वेक्स मिरर में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी बनता है, सीधा बनता है और वस्तु से छोटा बनता है। अब पीछे ट्रक आ रहा है या बस आ रही है या कार आ रही है तो वो ठीक है वैसी दिखाई देगी, और जो खुद की उसकी आकृति है उससे छोटी दिखाई देगी, इसमें पूरी समझ आएगी, जिससे आसानी से आप देख सकते हो। तो ये उत्तल दर्पण इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बहुत पूछते हैं इसको एग्जाम में। तो उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा होता है, ठीक है। इसके द्वारा काफ़ी बड़े क्षेत्र की वस्तु का प्रतिबिंब एक छोटे से क्षेत्र में बन जाता है, एक छोटे से मिरर में आपकी गाड़ी के। इस प्रकार उत्तल दर्पण का जो दृष्टि क्षेत्र होता है, जो फील्ड व्यू होता है, वो अधिक होता है, इसलिए इसे मोटर वाहनों तथा बस के चालक वाले बगल वाले, ठीक है, साइड वाले मिरर में इसका उपयोग करते हैं पीछे के ट्रैफिक को देखने के लिए।
क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। अस्त होते समय सूर्य का लाल दिखाई देना। देखिए अस्त होते समय सूरज का लाल दिखाई देना, ठीक है, या उगते समय सूरज का लाल दिखाई देना, ठीक है, समुद्र का नीला दिखाई देना, आकाश का नीला दिखाई देना, स्विमिंग पूल के पानी का नीला दिखाई देना, ये सब के सब जिनमें रंगों का खेल हो रहा है, ये होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, स्कैटरिंग के कारण। याद रखना ये चीज़ हमेशा। बी है इसका आंसर। तो प्रकीर्णन के कारण जो है अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। दोपहर के बारह बजे निम्नलिखित में से किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देगा? दोपहर के बारह बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देगा? पश्चिम में, दक्षिण में, पूरब में। देखिए इंद्रधनुष दिखाई देता है जिस दिशा में सूरज निकलता है उससे अपोजिट दिशा में। अगर सूरज पूरब में निकल रहा है तो इंद्रधनुष पश्चिम में दिखाई देगा, और सूरज पश्चिम में है तो इंद्रधनुष पूरब में दिखाई देगा। अब बारह बजे तो ये लंबवत चमकता है तो इंद्रधनुष तो दिखाई नहीं देगा इसमें, तो यह देख नहीं सक, मतलब यह नहीं देख सकते, मतलब बारह बजे जो है इंद्रधनुष को नहीं देख सकते। डी है इसका आंसर। तो दोपहर के बारह बजे सीधे सूर्य, ठीक है, सूर्य सीधे जो है सिर पर होता है, लंबवत होता है, अतः प्रकाश का अपवर्तन वर्षा की बूंदों में नहीं हो पाता और इंद्रधनुष हमें दिखाई नहीं पड़ेगा। ऐसी स्थिति हुई तो इंद्रधनुष हमेशा सूर्य की दिशा के विपरीत दिशा में दिखाई देता है, अर्थात जब सूर्य पूर्व दिशा में होता है तो यानी सुबह का टाइम हो गया, तो सुबह के समय तब इंद्रधनुष जो है पश्चिम दिशा में पश्चिम दिशा में दिखाई देता है, और जब सूर्य पश्चिम में होता है तब शाम के समय इंद्रधनुष पूर्व में दिखाई देता है, ठीक है, और दोपहर में तो दिखता ही नहीं है, लंबवत रहता है ना वो। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है, जल में वायु का बुलबुला निम्नलिखित में से किसकी भांति व्यवहार करेगा? यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं इसको, ठीक है। जल में वायु का बुलबुला, कभी तो पूछते हैं किसकी भांति व्यवहार करेगा, उत्तल की भांति या अवतल की भांति? दर्पण तो होगा नहीं, वो लेंस ही होगा, उत्तल लेंस या अवतल लेंस, ठीक है। और वो होता क्या ये भी पूछ लेते हैं। तो जल में वायु का बुलबुला जो है वो उत्तल लेंस होता है, यानी कॉन्वेक्स होता है वो, और अवतल लेंस की भांति जो है वो व्यवहार करता है, यानी इसका आंसर है डी। तो पानी में डूबा हुआ वायु का बुलबुला जिसकी सतह उत्तल होती है अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। और पानी का अपवर्तनांक वायु से अधिक होता है, इसलिए जल में डूबे हुए बुलबुले के लेंस की प्रकृति जो है वो बदल जाती है, यानी air bubble in water is a convex lens and behave like a concave lens, ठीक है। उत्तल कॉन्वेक्स है, अवतल है कॉनकेव, याद रखना।
ठीक है, पानी में वायु का बुलबुला गोल गोल ही होता होगा। ठीक है, अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है, होता है वो उत्तल लेंस। चलिए, अवतल यानी निकट, निकट दृष्टि दोष वाला पानी में वायु के बुलबुले को देखेगा तो उसको जो है दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देगी। तो पंद्रह प्रश्न थे General Science के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। इसी तरह के प्रश्न UPPCS की परीक्षा में पूछे जाते हैं। प्लेलिस्ट बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा। जो यूपीएससी सिविल सेवा की टेस्ट सीरीज चल रही है उसका जो पीडीएफ है वो उसी पर सेंड किया जाता है, उनको कलेक्ट करते रहिए, डाउनलोड करते रहिए, इकट्ठा करते रहिए।